गुड मॉर्निंग फिप्ट क्लास नाओ वी स्टार्ट मैट्स क्लास एड एक्सराइज 17 ब्रेन टेजर brain टेजर में अब क्या है, इसके अंदर हमें कुछ इस तरह की ग्याया है, जिसमें हम अपने mental level को, अपने IQ level को हम increase कर सकते हैं, जिसके आपको एक कुछ इस तरह की होती हैं, जैसे आपको एक question दिया हुए, 72 प्लस 4 और यहां पर डैश लगाया हुआ है और इनका answer बताना है यह तीन options दिये हुए इन तीनों में से क्या answer आ सकता है में पास अब देखे हम इसको थोड़ा बहुत solve कर लेते हैं 7 और 4 11 तो मतलब कुछ ऐसे desert आए में पास अब 11 के आसपास की desert यह है तो मतलब में पास answer इसका लमसम यही आएगा तो अब 2 में में क्या add करों कि में पास 5 आ जाए 3 3 और 2 5 तो यह मतलब इसका option क्या हो जाएगा answer का बी वाला ओकी clear है हाँ जी इसी तरह के में पास questions आएंगे अब देखे अगर हम question number first इसको try करते हैं choose the correct answers में क्या है मेरे पास first part 4 फिर हमें box दिया है और 6 3 और box और plus अब हमें बताना है कि इसका answer क्या आएगा तीन options दिये है 4 8 3 6 8 3 या 8 8 3 अब देखे 6 8 3 8 8 3 तो हमारे पास तब आएंगा जिब हम यहाँ पर कोई बहुत बड़े dessert लेंगे यहाँ पर अगर maximum dessert लें तब हमारे पास 6 6 या 8 हमारे पास नहीं आएगा फिर भी अगर हम 9 भी लेते हैं तो 9 on 3 12 हो गए 2 और 1 carry जाएगी 2 carry तो फिर भी नहीं जाएगी तो मतलब इसका answer lump sum क्या आएगा 4 8 3 तो देखें हम यहां क्या लिख देंगे 4 8 3 तब हमें यह फाइंड करने कि इन बॉक्स में हम क्या लिख सकते हैं कि में पास 3 बन जाए 3 तो 3 तो कैसे बनेगा माइनस करके बनेगा लेकिन हम इसमें कुछ ऐसे बढ़ डिजट आड कर देते हैं सब जैसे हमें 7 अगर इसमें एड कर दो 7 और 6 13 13 वन कैरी जाएगी रोके वन कैरी अठी और एक बन फॉर हो गए अब मैं पॉर में क्या एड करूं कि में पास 8 आ जाए वाक्ति पॉर तो में पास क्या आ जाएगा यहां पर बॉक्स में 7 और इदर वाले में 4 हो गया कोशन सौल इसी तरह से ही हैं इसको में आपको थोड़ा मैंटली प्रिप्यार रहना पड़ेगा तब ही कोशन सौल हो पाएंगे आपको यह इन कोशन को करने से आपके मैंट्स जो है वो स्ट्रोंग हो सकती हैं स्ट्रोंग भी होगी इन कोशन आपके आए की लावल को भी चेक करते हैं नेक्स देखें जैसे सेकंड कोशिशन है थ्री नाइन फिर बॉक्स दिया है वन फिर बॉक्स अंदन टू अब देखें मेंट पास आप्शिन क्या दिया हैं 4-9-5-3-4-5 यह 2-6-5 अम देखें जब हम एड़ कर रहे हैं तो 3 और 1 फूर मतलब 4 से ही मैक्सिमम मुझ कोई डि और श्रूज मुझा सो श्रीम इस पूर जाहिए तो मृ नियू है बोप्स गरिए तो खना कर रहें तो यह स्थे खिर वहां में करें कि ने बाइन कर सना थे और जिह इस वाइंड् 0 आएगा ओकी इसी तरह से माइनस में भी है यह आपके पास addition के लिए questions थे अब एक question है जिसमें आपको माइनस शो करना है माइनस में देखे 7 5 फिर आपको डैश दिया है 2 डैश और 5 फिर माइनस अब हमें आप से बताना है क्या आएगा सेविन माइनस टू फाइफ आ सकता है और में पास फाइफ फाइफ के टू questions है मतलब 6 तो आए गहीं नहीं यह तो five आ सकता है यह four five ही आ सकता है में पास तो five five के भी दो उद्धियें हुएं में पास तो में पास क्या आएगा हम देखिए first digit देखिए मैं ऐसा देखिए two यहां पर same है यहां भी two same है मतलब यहां तो में पास आंसर क्या आएगा टू इधर वाले में क्या आएगा टू और इधर अक्कोस पाइप ही आएगा ठीक है अब यहां पर ऐसे क्या डिजिट रखे कि में पास अब 7 देखे 7 5 7 2 अगर देखे तो बीच में आपनों को 7 बनाना है 7 कैसे आएगा आंसर में यहां तो हम यहां से कह रहे है रहा है तब 7 आसकता है लेकिन वह भी नहीं हो रहा है तो मतलब यहां पर क्या अंसर आएगा 5 1 2 अब देखें किसमें से मैं 5 माइनस करूं कि में पास 2 अंसर आजाए 7 माइनस 5 तो अंसर आते है हां जी 2 अंसर आते हैं अब 5 में मैं क्या माइनस करूं कि में पास 1 आजाए अपकोस 4 4 को हम माइनस करें तो में पास 1 अंसर आजाएगा तो मैं पता चल गया कि बॉक्स में में पास क्या अंसर आएगा इस exercise के सबी questions इसी तरह से ही है आपकी जैसे 17.1 है 17.1 का आपका first question है 5 box 3 plus 5 box और फिर हमें एड बताना है क्या अंसर आएगा 4 5 2 आ सकते इसका अंसर नहीं आ सकता 800 बीस से बहुत जादा होगा सरफ 5 या तो इसमें 59 एड होगा या 51 या